पवन सिंह अब इस तरह के ट्वीट कर रहे हैं जैसे वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हों, सुपरस्टार से ज्यादा भारतीय जनता पार्टी के नेता हों। और इन कयासों को पूरी तरह से खत्म कर दिया है खुद पवन सिंह ने ही, और बिल्कुल ये संकेत उन्होंने दे दिए हैं कि हाँ, वो आरा लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। 2024 का लोकसभा चुनाव सर पर है, कुछ महीने ही बाकी हैं और जाहिर है बिहार या देश का हर राजनीतिक दल, हर राजनीतिक खेमा इसकी तैयारी में जुटा हुआ है। कुछ का पत्ता साफ हो सकता है और कुछ नए लोगों की एंट्री हो सकती है, नए लोगों को टिकट मिल सकता है। कई जगहों पर दिलचस्प लड़ाई और फिर खबरें यह भी कि हॉट सीट कौन कौन सी होगी वो भी हम आपको बताएंगे। बिहार में लोकसभा की 40 सीट है। बिहार की एक सीट पर बात करेंगे, आरा लोकसभा सीट। क्या आरके सिंह का पत्ता आरा लोकसभा सीट से साफ होने जा रहा है? आरके सिंह का टिकट कटने जा रहा है, यह सवाल है। और यह सवाल इसलिए है क्योंकि पवन सिंह जो भोजपुरी के सुपरस्टार हैं, भारतीय जनता पार्टी के हो गए हैं, तकरीबन भारतीय जनता पार्टी में चले गए हैं। इसका आधिकारिक ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन बिहार बीजेपी के प्रभारी विनोद तावड़े, बिहार बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल और बीजेपी के पहली पंक्ति के नेताओं में से एक केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से उनकी मुलाकात हुई है। इस मुलाकात के बाद एक तो कयास लगाए जा रहे थे कि पवन सिंह बीजेपी में शामिल होंगे, लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे और पवन सिंह जिस भोजपुरी इंडस्ट्री से आते हैं उस इंडस्ट्री से आने वाले 3 लोगों को बीजेपी ने संसद भेजा है, पहले मनोज तिवारी, फिर रवि किशन और फिर निरहुआ। पवन सिंह को बीजेपी भी टिकट दे तो हैरानी की बात क्या होगी। तो आरा लोकसभा सीट है, आरके सिंह सांसद हैं और टिकट कटना तय माना जा रहा है। पवन सिंह को बीजेपी टिकट देने जा रही है, इस बात की भी पूरी उम्मीद है। पवन सिंह के कुछ ट्वीट्स को हमने खंगाला। पवन सिंह अब इस तरह के ट्वीट कर रहे हैं जैसे वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हों, सुपरस्टार से ज्यादा भारतीय जनता पार्टी के नेता हों। और इन कयासों को पूरी तरह से खत्म कर दिया है खुद पवन सिंह ने ही, और बिल्कुल ये संकेत उन्होंने दे दिए हैं कि हाँ, वो आरा लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। दरअसल एक टीवी इंटरव्यू में पवन सिंह से ये सवाल पूछा गया, क्या आप चुनाव लड़ेंगे अगर बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व कहेगा। उन्होंने दावा किया है कि वो चुनाव लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। आरा लोकसभा सीट पर उनकी तैयारी पूरी है और वो चुनाव लड़ सकते हैं। जातीय समीकरणों के लिहाज से भी पवन सिंह बीजेपी के लिए बिल्कुल फिट बैठते हैं और जिस तरह से पवन सिंह की प्रसिद्धि को भुनाना चाहती है, उनकी लोकप्रियता को बीजेपी भुनाना चाहती है, उस लिहाज से भी पवन सिंह फिट बैठते हैं। तो जाहिर है पवन सिंह कंफर्म टिकट के साथ बीजेपी की गाड़ी पर सवार हुए हैं, ऐसा लग रहा है। और पवन सिंह का टिकट बीजेपी ने कंफर्म कर दिया है, तभी वो इस तरह के बयान दे रहे हैं, इस तरह के दावे कर रहे हैं। आरके सिंह का क्या होगा ये देखना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।